है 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 अधिए है हलो दोस्तों आप सब का फिर से एक बार स्वागत है मेरे चैनल और गैनेक अड़्रोपोनिक अर्बन ग्रोप पर दोस्तों क्या आपको पता है है डीफ्टी सिस्टम क्या है है और हमें do 그거 क्यों करना चाहिए उसके लाब है और यह क्या क्या चीज़ें होगा सकते हैं यही सारी जानकारी में अच्छा ज़िए वीडियो में साजा करने क्या दिएफेटी का पुरा मतलब होता है डिप फ्लो टेक्निक में हम यह जो पाइपे है इसमें पाणी को कंटीनुशली भाते रहते हैं और साथी में पानी को कुछ लेवल मेंटेन करके रखते हैं मुल्बूत रुप रुप से डिएफ्टी हेड्रोपॉनक की दो टेक्निक का मिश्रन है जिसमे एनिए प्रवट शिश्टम जिसमें पानी को हम Conctinus L Ohio से पाइपों में गुमाते हम इसका और डिस यानी टिप वाटर करिक्रकुल्चर टेखनीक का द्यन किया गया है इसमें इसके दोनों के लाप को लिया गया है इसमें हम क्या करते हैं हम फिंप की मदद से पानी को कंटिनियूसली इन पाइपो के दुрь आपों में डालते हैं यह पानी स hunting तर्क्योफ निझा 聲ेस गुद पानी का तेंक वह थोड़ा उच्छाई पर फीट करते हैं जिससे क्या होगा इन पाइपों में कुछ लिमिट तक पानी बरा रहेगा जिससे कि जो पौदे की जड़े है वह हमेज़ा पानी में डूबी रहेगी तो एक आप देख सकते हैं यह जो पौदा है यहां तक इसको पानी में हमने ड सिस्टम में कभी पावर चला गया बिजली चली गई तो पानी का सप्लाई रुख जाता है और थोड़ी देर में जो जड़े है पौदे की वह शुखना सुरू हो जाती है और कभी-कभी हमारे पूरे पौदे को मार देती है इसके सामने डिएफ्ट सिस्टम में कुछ लिमि सरवाई करेगा दूसरा जैसे डिप वाटर कल्चर की जो क्रेट के सिस्टम में जैसे पानी का लेवल उसमें थोड़ा कम हो जाता है उसके बाद उसकी हवावाली रूटे जड़े आ जाती है जिससे उसकी ऑक्सीजन की आपूर्ती अच्छी तरह हो जाती है तो डिएफ्ट ओनों सिस्टम का एड़्वांट्एज से जो ये डिएफ्टी सिस्टम अब आता है दिएफ्टी सिस्टम में हम क्या-क्या उगा सकते हैं जैसे के द्रिएजसे बहुत ही बढ़िएज सिस्टम है जैसे उसमें लेटूस है पालक है दनिया है वह सब बहुत अच्छी तरह जब हम dwc या Cr Elli Key method की बात करते है उसमें हम फल वाली सब्धिया बहुत अच्छी तरह उगा सकते है पर उसमें यह होता है कि जैसे सीजन कांत होता है तो क्राट की में पानी खतम आने की वज़ह से वह सीजन काफी होती है या सीजन के एंट पर हमें फोलो को पकाने में परेशानी होती है जिसके सामने सिस्टम में पानी कंटिनेश करता रहता है और हम पौदों को कि चार मयने छे मईने अर्ण मुहीने साल तक भी इसमें चला सकते है इस तरह यह सिस्टम हमें दोनों सिस्टम के उपर काफी सारे फाइदे पहुचाती है, अभी बात आती है, इसमें हम क्या-क्या उगा सकते हैं, जैसे आप ये बाजू का टावर देख सकते हैं, जिसमें हमने गोबी उगाई है, फुल गोबी उगाई है, ब्रोकॉली उगाई है, ये सारी चीजे इसमें उगा सकते हैं, इसके अलावा दनि इसमें ककड़ी मेलन यह सारी चीज़ें उगा सकते हैं खाली इसमें एक डिसएडवांटेज है कि जैसे हम जब बड़े पौदे उगाते हैं तो इसमें सपोर्ट कम होने की वज़ा से जुग जाते हैं तो हमें इस तरह इसको इसमें सपोर्ट देना पड़ता है तक कि पौदे अपनी position में बने रहे और आप देख सकते के मिर्ची के पौदे कितने अच्छे इसमें पनप रहे हैं और इसमें मिर्च भी लगनी शुरू हो गई है एक और disadvantage इस system का इस system में इन पाइपों में पानी भरके रखना पड़ता है और ये एक पाइप में करीब 70-80 लीटर पानी हमारा इसमें बरा रहता है तो जैसे बड़ी system बनती जाती है उसमें मैं काफी सारा पानी का यूज़ करना पड़ता है initially इससे हमारी शुरू आती कॉस् पर उसके सामने हमारी power fail की condition में हमारे पाक को बिलकुली हमारी safety मिलती है तो यह है दोस्तों DFT system यह हमारा जो DFT system है वो हमने बहुत ही simple design किया हुआ है इसमें यह जो pipe है इसमें से इसके अंदर पानी continuously आता रहता है यह पानी गोल गुम के वो दूसरी सामने वाली pipe हो में जा है हम stage के हिसाब से इसमें पानी nutrition बदल भी लेते हैं इस तरह बहुत ही आसानी से हम बहुत तरह के के पहुते को उगा सकते हैं तो आपको यह system कैसा लगा मुझे comment में लिखकर जरूर बताईएगा और आप भी अपने लिए सब्सक्राइब करें और घर पर हैड्रोपॉनिक सब्सक्राइब बहुत ही आसानी से हुगाई है एपी ग्रोईंग्ग